झारखंड में युवाओं को सरकार माली की ट्रेनिंग देगी। इसका मकसद शहरों को खूबसूरत बनाने के साथ राज्य के युवाओं को आत्मनिर्भर बनाना है। इसके लिए भारत सरकार और राज्य सरकार के चिन्हित संस्थानों या एग्रीकल्चर स्किल काउंसिल ऑफ इंडिया की तरफ से मान्यता प्राप्त संस्थानों में ये प्रशिक्षण दिया जाएगा। इस प्रशिक्षण को पाकर युवा अच्छी तरह से खेती कर सकते हैं और माली का काम भी कर सकते हैं। इसके अलावा सरकारी नौकरी के लिए भर्ती होने पर आवेदन भी कर सकेंगे। युवाओं को दिया जाने वाला यह सर्टिफिकेट प्रशिक्षण 200 घंटे का होगा, जिसे 25 दिनों में पूरा किया जाएगा। माली का प्रशिक्षण पाने के लिए राज्य सरकार की तरफ से 17,500 रुपए दिए जाएंगे। संयुक्त किसान मोर्चा यानी एसकेएम और किसान मजदूर मोर्चा यानी केएमएम ने अलग अलग फसलों के लिए एमएसपी की गारंटी देने वाले कानून सहित अपनी मांगों को मनवाने के लिए 1 अगस्त से आंदोलन तेज करने की घोषणा की है। किसान नेताओं ने कहा है कि 31 अगस्त को हरियाणा में चल रहे आंदोलन के 200 दिन पूरे होने पर वे पूरे प्रदेश में दो बड़ी रैलियां निकालेंगे। किसान नेता के मुताबिक पहली रैली 15 सितंबर को जींद में, जबकि दूसरी रैली पिपली में होगी। किसान संगठन 15 अगस्त को दिल्ली में ट्रैक्टर मार्च भी कर सकते हैं। महाराष्ट्र किसानों के लिए अच्छी खबर है। राज्य के किसानों को सिंचाई के लिए मुफ्त बिजली देने का फैसला किया गया है। इसके लिए राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री baliraja mofat vij yojana 2024 की शुरुआत की। इस योजना के तहत राज्य में अप्रैल 2024 से 7.5 हॉर्स पावर तक की क्षमता वाले कृषि पंप का उपयोग करने वाले सभी किसानों को मुफ्त बिजली दी जाएगी। सरकार की इस योजना का लाभ राज्य के 44 लाख से अधिक किसानों को मिलेगा। इस योजना का लाभ लेने के लिए किसान भाई ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी तरीके से आवेदन कर सकते हैं। केंद्रीय खाद्य मंत्रालय ने 60 रुपए किलो कीमत पर टमाटर की बिक्री शुरू की है। भारतीय राष्ट्रीय सहकारी उपभोक्ता संघ लिमिटेड यानी एनसीसीएफ की वैन सब्सिडी दर पर यह टमाटर उपलब्ध कराएगी। बाजार में अभी टमाटर 100 रुपए किलो तक बिक रहा है। ऐसे में इसकी सचल बिक्री से लोगों को बड़ी राहत मिलने की उम्मीद है। इनकी बिक्री दिल्ली के साथ नोएडा और गुरुग्राम में भी की जाएगी। केंद्र ने खुदरा बाजार में टमाटर की बढ़ी कीमतों को रोकने के लिए ये पहल की है। रेलवे भर्ती बोर्ड यानी आरआरबी ने भारतीय रेलवे के अलग अलग जोन में जूनियर इंजीनियर के पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया है। इसके तहत रेलवे में junior engineer, chemical and metallurgical assistant, chemical supervisor के पद भरे जाएंगे। आवेदन प्रक्रिया शुरू है। उम्मीदवार official website Indian railways dot G O V dot in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। अंतिम तारीख 29 अगस्त है। भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी ने दिल्ली और उसके आसपास अगले 3 दिनों तक हल्की से मध्यम बारिश के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। दिल्ली में आज हल्की बारिश से मध्यम बारिश की संभावना है। यहाँ अधिकतम तापमान 38 डिग्री और न्यूनतम तापमान 29 डिग्री तक रह सकता है। 31 जुलाई को भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। कुछ जगहों पर तेज बारिश होने की संभावना है। आईएमडी के मुताबिक जुलाई के इस अंतिम सप्ताह में अब सामान्य से अधिक बारिश की उम्मीद है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि बीते 2 दिनों से भले बारिश कम हुई है, लेकिन 22 जुलाई से 26 जुलाई के बीच मध्यम बारिश ने इस कमी को काफी हद तक कम कर दिया है। हालांकि उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में पारा चढ़ा है। इस बार जुलाई में तापमान 30 डिग्री तक रात में पहुंच चुका है। अगले कुछ दिनों में राहत की उम्मीद है।
देश के जिन राज्यों में बारिश का अधिक असर देखने को मिल रहा है उसमें हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, महाराष्ट्र, यूपी और झारखंड शामिल हैं। हिमाचल के हमीरपुर, कांगड़ा, मंडी, शिमला और सिरमौर जिलों में एक या दो स्थानों पर भारी बारिश होने के आसार हैं। वहीं मध्य प्रदेश के कई हिस्सों में रुक रुक कर भारी बारिश का दौर जारी है। बिहार के सुपौल में बाढ़ में कई गाँव डूब गए हैं। उत्तर प्रदेश के कई जिलों में लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद है। आईएमडी ने अगले 24 घंटे में यूपी के कुछ जिलों में लगातार चार दिनों तक भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है।